हाल ही में रिलीज हुई फिल्म पदमावत में अलाउद्दीन खिलजी के रोल को बेहतरीन तरीके से निभा कर हर तरफ तारीफ पाने वाले रंडवीर सिंग अब एक नए अवतार में नजर आने वाले हैं अब आप उन्हें सिख बने देख सकेंगे बता दें कि अभी कुछ ही दिन पहले ये खबर आई थी कि रंडवीर को शेर खान नाम की फिल्म उफर हुई है जो अक्षे कुमार के फिल्म सिंग इजकिंग के तर्स पर होगी लेकिन उस फिल्म का फिलहाल कुछ नहीं हो रहा है इस बीच खबर ये है कि रंडवीर सिंग को यश्राज फिल्मस ने एक और फिल्म उफर कर दी है इस फिल्म में रंडवीर सिक अवतार में होंगे रंडवीर सिंग के इस सरदार जी किरदार वाली फिल्म का नाम पौजिया बताया जा रहा है माना जा रहा है कि ये एक आर्मी मैन की कहानी होगी हाला कि अभी तक नत्व फिल्म के नाम की आधिकारिक घोशना की गई है और नहीं फिल्म को लेकर कोई और डिटेल बताई गई है फिल्म अगले साल शुरू होकर उसी साल रिलीज हो सकती है यश्राज की फिल्मों से अपना करियर शुरू करने वाले रनवीर सिंग ने इस बैनर पर आखरी बार बेफिक्रे में काम किया था तो चली नहीं रनवीर इन दिनों रोहित शेटी की फिल्म सिंबा में काम कर रहे हैं जो इसी साल रिलीज होगी जबकि उनकी आलिया भट के साथ जोया अख्तर के निर्देशन में बन रही गली बॉय की शूटिंग भी शुरू हो चुकी है रनवीर सिंग के पास 83 नाम की भी एक फिल्म है ये फिल्म 1983 में भारतिय क्रिकेट टीम के विश्व कप जीतने की कहानी पर आधारित है